नई स्पीशीज़ का क्या मतलब है? न्यू स्पीशीज़ का मतलब है कि जब हम टैक्सोनॉमिक स्टडीज़ कर रहे हैं, हमारे पास कोई ऐसा स्पेसिमन आता है जो कि हमारे पास जो पहले से अवेलेबल स्पेसिमन हैं या हमारे पास जो रिकॉर्ड है म्यूजियम के अंदर या कैटलॉग के अंदर उसके साथ वो मैच नहीं कर रहा, तो ऐसा स्पेसिमन न्यू स्पेसिमन स्पेसिमन कहलाता है और ऐसी स्पीशीज़ को हम न्यू स्पीशीज़ कहते हैं। अब न्यू स्पीशीज़ को डिस्क्राइब करना ज़रूरी होता है, उसकी डिटेल्स देना ज़रूरी होती है। तो उसके लिए हम क्या प्रोसीजर फॉलो करते हैं इस मॉड्यूल के अंदर हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जब भी किसी स्पीशीज़ को डिस्क्राइब करना होता है तो उसके लिए ज़रूरी होता है कि उस स्पेसिमन को कलेक्ट किया जाए और वो स्पेसिमन हमारे पास कंप्लीट हालत के अंदर, यानी उसके तमाम बॉडी पार्ट्स हमारे पास मौजूद हों और हमने जिस जगह से उस स्पेसिमन को कलेक्ट किया हो उस जगह को हम टाइप लोकेलिटी कहते हैं। उसके बाद जब हमने स्पेसिमन को कलेक्ट कर लिया होता है तो इस स्पेसिमन को हम अपनी लैब के अंदर लाते हैं। अब लैब के अंदर लाने के बाद इस स्पेसिमन को प्रिजर्व किया जाता है। अब यहाँ पे ये बात इंपॉर्टेंट है कि इसको हमने किस तरीके से आइडेंटिफाई करना है, क्योंकि स्पेसिमन्स को आइडेंटिफाई करने के लिए दो अप्रोचेस इस्तेमाल की जाती हैं। एक मॉर्फोलॉजिकल करैक्टर्स की बेस के ऊपर हम स्पेसिमेंस को आइडेंटिफाई करते हैं और दूसरा जो तरीका है वो मोलेकुलर मेथड है, क्योंकि हमने जब टैक्सोनॉमिक स्टडीज करनी होती हैं, मॉर्फोलॉजिकल बेसिस के ऊपर किसी स्पेसिमेन को आइडेंटिफाई करना होता है, तो उसके लिए प्रिजर्व करने के लिए जो हम मटेरियल इस्तेमाल करते हैं वो डिफरेंट है। और जब हम डीएनए की बेस के ऊपर, मोलेकुलर बेस के ऊपर किसी स्पेसिमेन को आइडेंटिफाई करना चाहते हैं तो उसके लिए जो मटेरियल यूज करेंगे वो डिफरेंट है। फॉर एग्जाम्पल, हम अल्कोहल के अंदर स्पेसिमेन को प्रिजर्व करना चाहते हैं तो अगर हम मॉर्फोलॉजिकल बेस के ऊपर किसी एनिमल को आइडेंटिफाई करना चाहते हैं तो उसको हम 70% अल्कोहल के अंदर प्रिजर्व कर सकते हैं। लेकिन अगर हमने उसका डीएनए निकालना है, हमने उसकी जीन की सीक्वेंसिंग सीक्वेंसिंग की तरफ जाना है, तो ज़रूरी है कि इस स्पेसिमन को हम 95% अल्कोहल के अंदर प्रिजर्व करें और इसको लो टेम्परेचर के ऊपर स्टोर कर दें।
अब जब मॉर्फोलॉजिकल बेसिस के ऊपर हम स्पेसिमेंस को आइडेंटिफाई करते हैं तो मॉर्फोलॉजिकल बेसिस के ऊपर आइडेंटिफाई करने के लिए हम मुख्तलिफ जो टैक्सोनॉमिक कैरेक्टर्स हैं जो कि पहले से एस्टेब्लिश्ड हैं उनका इस्तेमाल करते हैं। और मॉर्फोलॉजिकल आइडेंटिफिकेशन के लिए हमारे पास बहुत सारी आइडेंटिफिकेशन कीज अवेलेबल होती हैं। अब ये जो की अवेलेबल है इसके अंदर जो करेक्टर्स मौजूद हैं, इन करेक्टर्स को स्टडी करते हुए हम उस स्पेसिमन को, हम उस अननोन स्पेसिमन को आइडेंटिफाई करते हैं। जब हम स्पेसिमन को आइडेंटिफाई करते हैं तो हम उसकी बहुत सारी मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स का रिकॉर्ड रखते हैं। मसलन हम उसके बॉडी साइज, उसकी बॉडी की लेंथ, उसके बाद उसके बॉडी के जो डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हैं, फॉर एग्जांपल उसका जो सेफेलोथोरेक्स है उसकी विड्थ क्या है, उसकी लेंथ क्या है। अगर ये एक स्पेसिमन इंसेक्ट का स्पेसिमन है, उसके अंदर चेलिसरा है, उसके एंटीना है, उसका जेनिटेलिया का स्ट्रक्चर है, इसी तरीके से उसके मेल जेनिटेलिया का स्ट्रक्चर्स है। इन तमाम स्ट्रक्चर्स को हम स्टडी करते हैं और जो हमारे पास मॉर्फोलॉजिकल की अवेलेबल होती है उसको फॉलो करते हुए हम इस स्पेसिमन को आइडेंटिफाई करते हैं। लेकिन बहुत सारे स्पेसिमन्स ऐसे होते हैं जिसको आइडेंटिफाई करने के लिए हमारे पास प्रॉपर मॉर्फोलॉजिकल कीज अवेलेबल नहीं होती, या एक ऐसा स्पेसिमन है जो कि पहले से रिकॉर्ड में नहीं है, हम मोलेकुलर बेस के ऊपर आइडेंटिफाई करना चाहते हैं तो हम उस स्पेसिमन का डीएनए लेते हैं, उसके बाद स्पेसिफिक प्राइमर्स को यूज करते हुए उसका जो स्पेसिफिक रीजन है उसको एम्पलीफाई करते हैं, उसके बाद उस स्पेसिफिक रीजन की सीक्वेंसिंग करते हैं और फिर जितने भी हमारे पास अवेलेबल डेटाबेसेस हैं उस सीक्वेंस को उस डेटाबेस के साथ कंपेयर करते हैं। जब हम उस डेटाबेस के साथ कंपेयर करते हैं तो डेटाबेस के साथ कंपेयर करने के बाद हमें ये आइडिया हो जाता है कि ये जो अननोन स्पेसिमन है ये किस जेनरा से बिलोंग करता है। समटाइम हम इवन डीएनए के इस्तेमाल से भी इस काबिल नहीं होते कि हम उसको स्पीशीज लेवल तक आइडेंटिफाई करें, लेकिन जो डीएनए की स्टडी है ये हमें हेल्प करती है कि कम से कम हम उसके जेनरा तक पहुंच जाएं। तो जो टैक्सोनॉमिक स्टडीज हैं, टैक्सोनॉमिक स्टडीज के अंदर हम मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स का भी इस्तेमाल करते हैं और हम जेनेटिक कैरेक्टर्स का भी इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि बाज़ दफ़ा हमारे पास कुछ ऐसे स्पेसिमेंट्स होते हैं जिसके बॉडी पार्ट्स पूरे नहीं होते, या हमारे पास सिर्फ उसके पास चंद बॉडी पार्ट्स मौजूद हैं, जैसे उसकी लेग्स मौजूद है, तो हम उस लेग से डीएनए सेपरेट करके उसका सीक्वेंस लेके उसको डाटाबेस से कंपेयर करके तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये किस जेनरा से बिलोंग करता है और उसको फर्दर हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं।